Everything you promised me, nothing like I thought it'd be. Everything you promised me.
Hey everyone welcome back to my channel. So guys आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाले हूँ अंडर 15 makeup लुक। सबसे पहले ये मैंने 45 five rupees का फाउंडेशन लगा लिया है। एज अ कंसीलर मैं इसको आइस पे लगाऊंगी एंड अच्छे तरीके से लगाने के बाद मैं इसको एक डैब ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर दूंगी। ब्लेंड करने के बाद मैंने एक लेबोलिया का है ना एक टेलकॉम पाउडर लिया है, ये टेन रुपीज़ का आता है। इसको मैंने अपने आइज़ को सेट कर लिया है इससे। एंड इसके बाद मैंने एडीएस का टेन रुपीज़ का है ना लिप लाइनर लिया है एज अ ट्रांजेक्शन कलर। इसको मैं अपने है ना क्रीज लाइन पे लगा लूँगी। इसका जो टेक्सचर बहुत ज़्यादा क्रीमी है एंड इसको एक फ्लफी ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर दूँगी अच्छे तरीके से। एंड इसके बाद मैंने है ना एडीएस का काजल लिया है टेन रुपीज़ का। इसको मैं इनर कॉर्नर से आउटर कॉर्नर में लगाऊंगी as a transaction colour and इसको एक फ्लफी ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर दूंगी अच्छे तरीके से। ये थोड़ा हमें स्मोकी इफेक्ट देगा। एंड इसके बाद मैंने ये फाउंडेशन लिया है एंड इसके बाद मैंने वही टेलकॉम पाउडर से है ना एक मतलब थिक सा है ना कंसीलर बना लिया है एंड इसको मैं अपने लिड पे लगा लूँगी। एंड लिड पे लगाने का तरीका देख सकते हो अच्छा खासा है एंड अच्छे तरीके से एक कट क्रीज बन के आ जाए। इसके बाद मैंने टेन रुपीज़ का एक पिगमेंट लिया है, गोल्डन कलर का है एंड इसको मैंने अपने है ना वही कट क्रीज पे अच्छे तरीके से लगा लूँगी। अब लगाने के बाद जो हमारा जो बच जाता है इसके लिए मैंने वही एडीएस का काजल साइड में इनर कॉर्नर में लगा के अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दिया एंड कंसीलर की हेल्प से मैंने इसके इनर कॉर्नर पे एक शार्पनर्स दिए हैं एंड इसको भी अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दिया है। एंड इसके बाद मैंने एक मैक्स हेवन का है ना लाइनर लिया है, इसको मैं अच्छे तरीके से लगा लूँगी। इसका जो रेट है ओनली फोर्टी रुपीज़ है एंड इसका जो ये थोड़े वाटर प्रूफ है। एंड इसके बाद मैंने मैक का है ना आईब्रो ब्लैक कलर का पेंसिल लिया है एंड इसको मैं इससे अपने आईब्रो फिलअप करूँगी। इसके बाद मैंने एक गुलाब जल लिया है, ये थर्टी रुपीज़ का है। इसको एज अ टोनर मैंने अपने पूरे फेस में सोक करने के लिए लगा दिया है। एंड इसके बाद मैंने ये फोर्टी रुपीज़ का है ना फिटमी का है ना प्राइमर लगाया है एंड इस ये थोड़ा वो वाला नहीं है एंड ये बस टेम्प्ररी वाला है। एंड इसको मैं अच्छे तरीके से लगाने के बाद ये मैंने फोर्टी फाइव रुपीज़ वाला फाउंडेशन अपने पूरे फेस पे लगा लिया है। ये जो फाउंडेशन का जो शेड है बहुत ज़्यादा ही मेरे फेस से लाइट है एंड इसका जो टेक्सचर है बहुत ज़्यादा लिक्विड ही है, बट मैं इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दूंगी अपने पूरे फेस पे। ये थोड़ा ऑक्सीडाइज होगा तो ये थोड़ा मेरे शेड का बन जाएगा एंड अच्छे तरीके से ब्लेंड करती जाऊंगी।
एंड इसके बाद मैंने जो कंसीलर बनाया था थिक वाला, इसको भी मैं लगा लूँगी अपने हाई पॉइंट्स पे। एंड इसको भी एक मैं डेब ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर दूँगी। एंड इसके बाद वही टेन रुपीज़ वाला लिबोरिया का है ना टेलकॉम पाउडर से मैं अपने पूरे फेस को है ना आ, सेट कर लूँगी। मेरा फेस बहुत ज़्यादा वाइट लग रहा है बट कोई नहीं, इसका जो ऑक्सीटाइज होगा तो मेरे शेड का बन जाएगा। एंड इसको अच्छे तरीके से लगाने के बाद मैंने मोरफ्रो की एक डार्क ब्राउन कलर की है ना लिपस्टिक ली है एज अ कॉन्टोर। इसको मैं अपने कॉन्टोर एरिया पे लगा लूँगी। इसका जो रेट है ओनली थर्टी फाइव रुपीज़ है। एंड इसको अच्छे तरीके से लगाने के बाद मैंने ना डेब ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको भी अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दूँगी। एंड इसके बाद मैंने ये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की रेड कलर की लिपस्टिक लगाई एज अ ब्लश अपने cheek area and nose area पर लगा लिया है। एंड इसको भी अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लिया है। इसके बाद मैंने है ना टेन रुपीज़ वाला वही पिगमेंट लिया एज अ हाइलाइटर। मैं इसको अपने cheek area, nose area, forehead और अपने आईब्रोज के नीचे लगाऊँगी। एंड इसके बाद लगाने के बाद मैंने एडीएस का वही लिप लाइनर लिया ब्राउन कलर का, इसको मैं अपने लोअर लैशेज़ पे लगा लूँगी एंड ब्लेंड कर दूँगी। एंड इसके बाद मैंने रेड चेरी का है ना आई लैशेज़ लिए फिफ्टी रुपीज़ का है। एंड इसके बाद मैंने आई लैश ग्लू लिया, ये थर्टी रुपीज़ का आता है। उसके बाद मैंने लगा लिया था। एंड इसके बाद मैंने ये मैक का है ना रेड कलर का है ना लिप लाइनर लिया है लिप्स को लाइन करने के लिए। एंड इसके बाद वही मैंने है ना ट्वेंटी फाइव रुपीज़ वाला रेड कलर का लिपस्टिक लगा लिया है। एंड इसके बाद एडीएस का मस्कारा लगाया है मैंने। एंड इसके बाद देख सकते हो फाइनल लुक। वीडियो कैसी लगी तो वीडियो को लाइक करना एंड कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी।
Nothing like I thought it'd be. Nothing can you promise me? Nothing can you promise?